हेलो दोस्तों, S.k electronics work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी, आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों मेरे सामने दो बोर्ड रखे हैं, बोर्ड दोनों सेम ही हैं, बस डिफरेंट क्या है, थोड़ा सा मॉडल का डिफरेंट है, बा-, बाकी सब सेम है। आज मैं आपको दोस्तों बताने वाला हूँ काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आज तक यूट्यूब पे किसी ने नहीं बताई है। अगर किसी ने बता भी दी होगी तो सही रूप से नहीं बताई होंगी। बोर्ड सेम है, फिलहाल मैं यहाँ पे एक बोर्ड को ले लेता हूँ। देखिए दोस्तों, सबसे पहले मेरे पास ये वाला बोर्ड है, ये मैं आपको बता देना चाहता हूँ ये किस चीज़ का, ये led tv का बोर्ड है, पी बी आठ सौ सोलह, सबसे लेटेस्ट मॉडल बोर्ड है ये दोस्तों। सबसे ज़्यादा led tv में यूज़ किया जाता है। आपका थर्टी टू इंच हुआ, ट्वेंटी फोर इंच हुआ, मतलब सबसे ज़्यादा जो हमारे असेंबल एलईडी होते हैं सबसे ज़्यादा यूज़ होता है। वोल्टेज कहाँ पे कितनी आती है, मतलब कहाँ पे कितनी वोल्टेज आनी चाहिए, किस काम के लिए कितनी वोल्टेज आती है, कैसे ये पूरा सिस्टम कहाँ कहाँ पे कितनी वोल्टेज से काम करता है, अच्छे तरीके से सब दिखाई दे रहा होगा। साइड में आपको यहाँ पे मल्टीमीटर शो हो रहा होगा। अब देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, इसका थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन कर देता हूँ, फिर मैं आपको वोल्टेज दिखाऊंगा। ये हमारा दोस्तों यहाँ पे प्राइमरी सेक्शन है, यानी कि जहाँ से हमारे दोस्तों वोल्टेज बनती है, यानी कि ये सप्लाई है, यहाँ से स्टार्ट होती है, ये हमारी टोटली सप्लाई है यहाँ पे। और ये हमारी सेकेंडरी सेक्शन की सप्लाई है, मेन आईसी है हमारी, और ये हमारी ई प्रोम जिसे फ्लैश आईसी बोलते हैं, इसे सॉफ्टवेयर आईसी बोलते हैं, और इसे यहाँ पे हमारी ये ऑडियो आईसी, यानी कि जो साउंड सिस्टम के लिए यूज़ की गई होती है, ठीक है। और ये जो लगे हुए हैं, ये जो हमारे डायोड हैं, एस एम डी डायोड, ये हमारे टोटली एस एम डी डायोड होते हैं, जो हमारे ये प्लस माइनस से माइनस माइनस में, माइनस माइनस से प्लस माइनस में चेंज करने के लिए लगाए गए होते हैं। ऐसे ही यहाँ पे एस एम डी डायोड है। अब मैं समझा देता हूँ इसका सिस्टम। देखिए यहाँ से मैं आपको दोस्तों शुरू से लेके चलता हूँ। पहले मैं इसमें मेन लाइन कनेक्ट करता हूँ, तो ये हमने इसके अंदर कनेक्ट कर दिया है। तो प्रॉब्ली मल्टीमीटर को यहाँ पे दोस्तों एसी मोड पे लगा लेते हैं। तो हमने मल्टीमीटर को एसी मोड पे लगा लिया, यहाँ पे देख सकते हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ से ये दो सौ बीस वोल्ट यहाँ पर आती हैं इस पॉइंट पे, मतलब जहाँ पे ये आपकी मेन लाइन कनेक्ट है, मतलब मेन लाइन के दो पॉइंट हैं। तो ये देख सकते हैं दो सौ पाँच वोल्टेज आ रही है, पचास हर्ट्ज की फ्रिक्वेंसी है, ठीक है। उसके बाद में सीधा हमारी यहाँ पे एक ये होती है फ्यूज़, फ्यूज़ के पार होते ही इस कोयल पे आती है। कोयल से पास ही तुरंत, अगर कोयल से पास हो रही है, अगर कोयल हमारी ये ठीक है और फ्यूज़ हमारा ठीक है, तो ये जो ब्रिज रेक्टिफायर देख रहे हैं यहाँ पे, ये ब्रिज रेक्टिफायर बना हुआ है, ये देख सकते हैं आप ये। तो यहाँ पे एक पॉइंट ये है और एक पॉइंट हमारा ये है। तो इन दोनों पॉइंट पे हम वोल्टेज चेक करेंगे, तो हमारी जितनी वोल्टेज हमारी यहाँ पर मिली इतनी ही वोल्टेज हमारी यहाँ पे मिलेंगी। या तो इन दो डायोड पे चेक कर लो या इन दो डायोड पे, बात सेम है, ये पॉइंट एक है और ये पॉइंट एक है। तो ये देखिए दोस्तों, इन पॉइंट पे हम चेक करते हैं वोल्टेज को, तो ये देखिए दो सौ पाँच वोल्ट प्रेजेंट है, ठीक है। के बाद में सीधा हमारे यहाँ से, यहाँ से प्लस आउट हो जाती है, यहाँ देख सकते हैं आप प्लस वाला पॉइंट है यहाँ पे, ये देख सकते हो, और यहाँ पे माइनस पॉइंट है। तो यहाँ से बाद में आ जाती है हमारी डीसी वोल्टेज। तो मल्टीमीटर को करते हैं हम डीसी वोल्ट पे सेट। तो हमने मल्टीमीटर को डीसी वोल्ट पे सेट कर लिया। उसके बाद सीधा हमारे इस कैपेसिटर पे, मेन कैपेसिटर पे इससे फालतू वोल्टेज मिलेंगी। ये देखिए माइनस का माइनस पे लगाते हैं, प्लस का प्लस पे।
ये देखिए दो सौ छियासी वोल्टेज मिल रही है, पचास साठ वोल्टेज एक्स्ट्रा मिलती हैं। तो यहाँ पे हमारी दो सौ छियासी वोल्टेज आ जाएंगी, तो हमारे यहाँ तक ये क्लियर है। तो यहाँ पे हमारे दो सौ छियासी, दो सौ अस्सी, तीन सौ वोल्ट के आसपास मिलेंगे आपको, ठीक है। तो तीन सौ वोल्ट के आसपास हमारे यहाँ पे मिलनी चाहिए। तो ये हमारे देखिए यहाँ पे डीसी वोल्टेज आ रही है। उसके बाद में आपको एक प्रोब यहाँ से ये वाली प्रोब ग्राउंड कर देनी। ग्राउंड पॉइंट कौन सा है, एक तो ये वाला हुआ है हमारा लोहे का पॉइंट, एक ये है। फिर दो इनसे दो दो डायोड लगे हैं, ये एक तो ये डायोड है आप देख सकते हैं ये वाला, और एक डायोड है हमारा ये वाला, ठीक है। हमारे ये ये जो माइनस माइनस पॉइंट है एक एक जगह पॉइंट जॉइंट हुए हुए हैं, देख सकते हैं एक जगह जॉइंट है, ये देख सकते हैं यहाँ पे एक जगह जॉइंट हो गई, ये सीधा एसएम ट्रांसफार्मर से आ रहे हैं। इसका ये वाला पॉइंट यहाँ से आ रहा है और इसका ये वाला पॉइंट हमारा यहाँ पे आ रहा है, और ये दोनों ग्राउंड कर दिए गए। तो अब हमने करना क्या है, देखिए ये जो हमारा डायोड है ये वाला, ये हमारा मेन आईसी की तरफ है इधर की तरफ, और ये डायोड जो है हमारा, ये हमारा बैकलाइट सेक्शन की तरफ है, यानी कि बैकलाइट सेक्शन इधर की तरफ, ये जो बैकलाइट सेक्शन है। तो हमारा जो बैकलाइट सेक्शन वाला ये वाला डायोड होगा, इस पर हमारे बीस से चौबीस वोल्टेज मिलेंगे यहाँ पे। ये इसका बीच वाला पॉइंट प्लस होता है, तो अच्छे से दिखा देता हूँ। ये हमारे यहाँ पे ये देखिए अट्ठारह अट्ठारह पॉइंट चवालीस वोल्टेज मिल रहे हैं इस पॉइंट पे। यहाँ से ग्राउंड नहीं ले रहा था क्योंकि ये अलग हो चुका। ये देखिए अट्ठारह पॉइंट चवालीस वोल्टेज मिल रहे हैं। उसके बाद में यहाँ पे ये वाला जो देखोगे इस पे मिलेंगे आपको बारह वोल्ट, यानी कि यहाँ पे प्लस वाले पॉइंट पे। ये देखिए अब मैं दिखा देता हूँ आपको, ये देखिए बारह पॉइंट बारह वोल्टेज मिल रहे हैं बिल्कुल करेक्ट। तो यहाँ पे आपको बारह वोल्टेज मिलेंगे, यहाँ पे दोस्तों बीस से पच्चीस वोल्ट के आसपास मिल सकते हैं आपको, ठीक है। इस पर ये बूस्ट होते रहते हैं जिस हिसाब से यहाँ पे आउटपुट जाती है। उसके बाद में दोस्तों एक हमारे यहाँ पे लगे होते हैं छोटे वाले रेगुलेटर आईसी, ये इस पर देख सकते हैं यू डी वन लिखा होगा, ये यू डी वन यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे आपको मैं दिखा देना चाहता हूँ कहाँ पे कितनी वोल्टेज मिलती है। ये जो कॉयल है, ये जो कॉयल मिल रही है यहाँ पे, यहाँ पे अगर हम पॉइंट लगाएंगे तो सीधा आपको पाँच वोल्टेज मिलेंगी। एक कॉयल आपकी ये लगी हुई है फिल्टर कॉयल, एक कॉयल आपकी ये लगी हुई है, वन पॉइंट एट वोल्ट की होती है, ये फाइव वोल्ट की होती है। यहाँ फाइव वोल्ट का रेगुलेटर लगा होता है, ये देखिए, ये देखिए फाइव पॉइंट टू वोल्ट, ठीक है। ये जो कॉयल लगी दोनों तरफ होता है, इसके दोनों तरफ पिन, ठीक है। मैं दोनों तरफ दिखा देता हूँ आपको अच्छे से। मैं इसके नीचे कुछ रखता हूँ जिससे कि आपको बिल्कुल प्रॉपर दिख पाए। तो ये देखिए अब आपको सही तरीके से दिखेगा। ये देखिए अब यहाँ पे मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ, पहली कॉयल हमारी क्या थी, फाइव वोल्ट। तो पहली कॉयल पे यहाँ पे फाइव वोल्ट एक तरफ भी और फाइव वोल्ट हमारी दूसरी तरफ भी बराबर मिलनी चाहिए। तो यहाँ पे हमारी फाइव वोल्ट आती है, यहाँ हो गया, यहाँ ये तीन चीज़ क्लियर हो गई। उसके बाद में ये वाली कॉयल है, ये देखिए वन पॉइंट टू वोल्ट की, सॉरी ठीक है, वन पॉइंट टू वोल्ट की है, ये देख सकते हो। और इसकी दोनों तरफ वन पॉइंट टू वोल्ट मिलेंगे इस वाले रेगुलेटर से, ठीक है। अब यहाँ पे आ जाती है दोस्तों ये मेमोरी आईसी, ये होती है फ्लैश आईसी, ठीक है। इसकी पिन नंबर वन पे दोस्तों आपको थ्री पॉइंट थ्री वोल्टेज मिलेंगी, यानी कि जिधर डॉट है, ये देख सकते हैं आप, अच्छे से देख लीजिए। ये जो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक डॉट है, यहाँ पे ये छोटा सा, तो इसकी ये पिन नंबर वन है, यहाँ पे एरो भी दिया गया है। तो इस पर दोस्तों आपको थ्री पॉइंट थ्री वोल्टेज मिलेंगे, ये देखिए थ्री पॉइंट थ्री वोल्टेज मिल रहे हैं, three point two point eighty three मिल रही है, ठीक है। उसके बाद में एक रेगुलेटर और लगा हुआ है यहाँ पे देख सकते फाइव वोल्ट इसके दोस्तों पिन नंबर फोर पे शो होएगी, पिन नंबर फोर पे यहाँ पे देख सकते हो फाइव पॉइंट टू वोल्ट।
फाइव वोल्ट यहाँ पे आनी चाहिए। अगर यहाँ पे नहीं आ रही है तो आपको ट्रैक करना है रेजिस्टेंस या कोई ट्रैक ओपन तो नहीं हो चुका है। तो यहाँ पे देख सकते हो इस रेगुलेटर पे भी बिल्कुल ओके है। उसके बाद में ये आ जाती है आपकी मेन आईसी, यहाँ से वन पे नहीं आएगी, जिधर ये पॉइंट है इसके इधर की तरफ को चल के पच्चीस छब्बीसवीं पिन पे आपको थ्री पॉइंट थ्री वोल्टेज मिलेंगी, जो कि सप्लाई पिन होगी, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे आ जाते हैं ये पैनल की, ये है पैनल का एलवीडीएस कनेक्शन देने के लिए, ठीक है, ये एलवीडीएस कनेक्शन देने के लिए। यहाँ पे दोस्तों इधर जो एरो लगा हुआ है, ये पॉइंट जो लगा हुआ है व्हाइट कलर का, यहाँ से सप्लाई स्टार्ट होती है, यहाँ पे अपने ग्राफिक सिग्नल स्टार्ट होते हैं। तो यहाँ पे जो वोल्टेज मिलेंगी जब मिलेंगी जब आपका पैनल ऑन होगा, मतलब आपका led tv ऑन होगा। तो अब आपका led tv यहाँ पे इस समय ऑफ हो गया होगा, मैं दोबारा से उसे ऑन करता हूँ तो led tv को मैं यहाँ पे बंद कर देता हूँ, यानी कि इसको यहाँ से बंद कर दिया मैंने, ठीक है। बंद करने के बाद दोस्तों मैं इसको वोल्टेज दोबारा से चेक करूँगा, यहाँ पे सेट को करता हूँ ऑन, और ये देखिए दोस्तों अब यहाँ पे थोड़ी देर में बारह वोल्ट आ जाएंगी। मैंने ये पैनल ले लिया है, देख सकते हैं इसका कंट्रोल पैनल है। मैं इसको यहाँ पे दोस्तों कनेक्ट कर देता हूँ, अभी आपको दिखा देता हूँ। ये हमने तो ये देखिए दोस्तों मैंने एक प्रोब को यहाँ पे फिक्स कर दिया है, और ये जो देख रहे हैं यहाँ पे ये ये वाली जो पिनें देख रहे हैं आप, ये है पैनल की वोल्टेज पिन। अब यहाँ पे दोस्तों वोल्टेज के लिए पाँच वोल्टेज भी होती हैं, बारह वोल्ट भी होती हैं। यहाँ पे एक जंपर होता है, बारह पे सेट किया होता है तो बारह वोल्ट आती हैं, पाँच पे सेट किया होता है तो पाँच वोल्ट आती हैं। तो यहाँ पे जो बारह वोल्ट की जो पिन है पहले वाली, मैं इस पर क्लियर रखता हूँ तो मीटर में देख रहे होंगे जीरो वोल्टेज है। जब मैं इसको ऑन करूंगा led tv को यहाँ से बटन से ऑन करूंगा स्टैंड बाय से रिलीज, तो तुरंत यहाँ पे बारह वोल्ट आ जाएंगे। अभी आप देखना है, तो ये देख सकते हैं आप, अब ऑन होते ही हमारे led tv में ये देखिए बारह वोल्ट आ गई। मीटर में आपको शो हो रहा होगा, यहाँ पे बारह वोल्ट आ चुकी हैं। मैं इसको एक बार led tv को ऑफ ही कर देता हूँ मेन बोर्ड से। ये देखिए ऑफ कर दिया और यहाँ से बारह वोल्ट चले जाएंगे। और मैंने ऑन कर दिया तो यहाँ से स्टैंड बाय मोड पे ये लाइट आ गई। अब इसे स्टैंड बाय मोड से लिकड़ करके ये तुरंत ही यहाँ पे बारह वोल्ट आ जाएंगे पैनल पे जो आ जाते हैं, और यहाँ पे आपको मीटर में शो हो जाएंगे। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पे बारह वोल्ट शो हो गए होंगे, आपको देख सकते हैं साइड में, ये देखिए, ठीक है। अब यहाँ पे बारह वोल्ट आ गए। जैसे ही यहाँ पे बारह वोल्ट आएंगे मेन आईसी की सबसे लास्ट वाली पिन पे वन पॉइंट टू वोल्ट आ जाएंगे। तो ये देखिए दोस्तों, ये देखिए वन पॉइंट टू थ्री वोल्ट के आसपास यहाँ पे आ गए, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों ये जो आपकी आईसी देख रहे हैं ये साउंड आईसी है, इसकी पिन नंबर तीस पे यानी कि सबसे लास्ट वाली पिन पे आपको बारह वोल्ट मिलेगी। ये देख सकते हो बारह वोल्ट मिल रही है, बिल्कुल करेक्ट। नहीं मिल रही तो इसकी यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लगी होती है, वो चेक कर लेनी है आपको, वो बारह वोल्ट आपकी आ जाएंगी। तो यहाँ पे बारह वोल्ट आ गई, ठीक है। यहाँ पे भी बारह वोल्ट मिलती है जब पैनल आपको ऑन होता है led tv. उसके बाद में मैंने आपको बता दिया यहाँ पे ये जो रैम आईसी है इस पे भी आपको थ्री पॉइंट थ्री आईसी मिल, वोल्टेज मिलती है पिन नंबर वन पे। अब आ जाती है बैकलाइट की। देखिए दोस्तों बैकलाइट का यहाँ पे दोस्तों कॉमन सिस्टम है, ये देखिए मैं यहाँ से आपको दिखा देता हूँ। यहाँ से आपको ये निगेटिव प्रोब हटानी होगी बैकलाइट को चेक करने के लिए। बैकलाइट की दो पिनें दी गई हैं यहाँ पे दोस्तों, आपका पचास वोल्टेज से डेढ़ सौ वोल्टेज के बीच में मिलती हैं। अब मैं देखिए दोस्तों यहाँ पे दोनों प्रोब लगा के रखता हूँ। ये देखिए आपको यहाँ पे उन्नीस वोल्ट शो हो रहा होगा, ठीक है। अब मैं led tv को दोबारा से ऑन करता हूँ, ये देखिए मैं दोबारा से ऑन करता हूँ तो आपके यहाँ पे मीटर में देखिए वोल्टेज बढ़ जाएंगे तुरंत ही। तो अब ये देखिए ऑन हो गया, ये यहाँ पे दे देखिए चौहत्तर पिछहत्तर से अब फिर वापसी आने लगा धीरे धीरे। वो क्यों आ रहा है? क्योंकि इस पे बैकलाइट का कोई भी लोड नहीं है, इसलिए वापसी आ रहा है। ये देख सकते हो चौवन पचपन, देखिए वापसी आने लगी वोल्टेज। अब मैं जैसे ही मैं इसे पूरा पूरा बंद कर दिया, ये देखिए मेन पावर बंद कर दी, फिर दोबारा से ऑन करता हूँ और स्टैंड बाय मोड में है। अभी led tv अपने आप ऑन हो जाएगा, नहीं तो हमें यहाँ से स्टैंड बाय से रिलीज कर लेंगे। तो अभी देखते हैं ऑन होता है नहीं होता है। और फिर मीटर में आप वोल्टेज देखना, ये देखिए अपने आप ऑन हो गया। अब देखिए मीटर में वोल्टेज देखना, तो ये देखिए दोस्तों पिचहत्तर चौहत्तर के आसपास आई थी और वापसी चली गई। तो दोस्तों यहाँ पे हमारी बैकलाइट की वोल्टेज मिलती है, बढ़ते हुए क्रम में आनी चाहिए, वापसी ये घटते हुए क्रम में जा जानी चाहिए अगर यहाँ पे बैकलाइट का लोड ना हो। अगर लोड है तो दोस्तों यहाँ पे अपनी ये फिक्स रहनी चाहिए वोल्टेज। तो मैंने आपको दोस्तों बता दिया कहाँ पे कितनी वोल्टेज आती हैं, आप समझ गए होंगे ये सभी चीजें। यहाँ पे हमारी 220 वोल्ट, 220 वोल्ट के बाद दोस्तों हमारा मेन कैपेसिटर, मेन कैपेसिटर के बाद ये दोनों जो डायोड लगे हुए हैं यहाँ पे, पहला डायोड बैकलाइट के वाला, फिर ये दूसरा डायोड, यहाँ पे 12 वोल्ट, यहाँ पे 20 से 25 वोल्ट के बीच में, ठीक है। उसके बाद में साउंड आईसी है, साउंड आईसी पे दोस्तों पिन नंबर 30 पे 12 वोल्ट आती है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे रेगुलेटर लगा हुआ है, इस रेगुलेटर पे दोस्तों हमारी 5 वोल्टेज इस कोयल पे जाती है, ठीक है। कोयल से यहाँ पे एक और रेगुलेटर लगा हुआ है, यहाँ पे 1.2 वोल्ट आती है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों ये मेन आईसी है, मेन आईसी की पिन नंबर छब्बीस सत्ताईस यानी इधर से वाले पॉइंट पे दोस्तों 3.3 वोल्टेज मिलेंगी। और जब आपकी led tv stand by से ऑन हो जाएगा तब आपको पिन नंबर 1 पे और 2 पे 1.2 वोल्ट मिलेंगी। और ये जो रैम आईसी है, ये जो रैम आईसी देख रहे हैं, मतलब जिसे फ्लैश आईसी बोलते हैं, ये फ्लैश आईसी बोलते हैं, सॉफ्टवेयर आईसी, ठीक है। तो इसकी पिन नंबर 1 पे दोस्तों आपको 3.3 वोल्ट मिलेंगी। यहाँ पे एक रेगुलेटर लगा है, पिन नंबर 4 पे यहाँ पे 5 वोल्ट मिलेगी। तो दोस्तों ये सभी वोल्टेज यहाँ यहाँ मिलती हैं जब आपका प्रॉपर एलईडी वर्क करता है। तो दोस्तों मैंने आपको बता दिया कहाँ पे कितनी वोल्टेज मिलती हैं, आप अच्छे से समझ भी गए होंगे, आपको अच्छे समझ में आ भी गए होगा। अच्छी क्वालिटी में हमने वीडियो बनाई है आपके लिए। और प्लीज़ यार आपसे निवेदन है, प्लीज़ वीडियो को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, वीडियो को लाइक भी कर लेना। हमारे चैनल पे जो बंदे नए आए हैं तो भाई प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाना, बहुत मेहनत करते हैं वीडियो बनाने में। इसी तरह की वीडियो हमारे चैनल से देखते रहना। आज के लिए इतने, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।